साइलेंस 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 हमारे इंडिया में पहले मोस्ट इलिजिबल बैचलर विराट कोली था अगर हमारे विजेवाड़ा में कोई है बीना किसी कॉंपिटीशन के बंपर मेजॉरिटी के साथ हमारा अनन्द विराट वाकलपूरी और बताऊं तो हमारा अनन्द भाई यहां शादी होने जारी है प्रमोशन नहीं जी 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 शादी तो हर्चकाई जैसी होते हैं लेकिन हमारे विजेवाड़ा में वो एक प्रमोशन होगी वो भी किसकी शादी हो रही है हमारे अनन्द की पूरे इंडक्षिन में श्रीलंका त उस लड़की ने इससे प्यार क्यों किया होगा मैं सबज गई देख आनंद शादी होने के बाद उस लड़की को पूरी तरह से विजय वाड़ा की लड़कियों जैसा बनना होगा क्यारे काईकूरे इन से बचके रहना यह सब नहीं चलेगा अब हमारे अनंद की दादी जी अनंद के लिए चार शब्द बोलेगी मैं मा बोलिये ना बिटा आनंद तुझे आध है क्या बचपन में हमेशा मुझसे कहानिया सुनता था कहानी में राजकुमारी के बारे में पूछने पर तुझे गुडिया देख उस ही गुडिया जैसी राजकुमारी तेरी पत्नी बनेगी ऐसा कहती थी फिर वो गुडिया तु किसी को नहीं देता था, बहुत प्यार से सम्हालता था अगर एक खिलोने को तु इतना सम्हालता था, तो अपनी पत्नी को कितना प्यार देगा तु सच में तुझे राज को मारी जैसी पत्नी मिली है बिद्धा, तुम दोनों हमेशा खुश रहना दादी की बादे बहुत स्वीट और टचिंग थी, दीदी, दूले के बारे में सब ने कुछ कहा, आप भी उसके लिए कुछ बोलिये न, बोलिये न, दीदी, शादी के बाद, अक्षरा ने अगर कुछ बोलने नहीं दिया तो वैसे भी हाइदराबादी बिरियानी खाके ब पैदा होने के बाद नहीं, उसके पैदा होने के पहले से प्यार करती हूँ, जब वो पेट में था, तो डॉक्टर्स ने कहा कि वो पैदा होगा तो मेरी जान को खत्रा है, पर मैंने कहा मुझे बेटा ही चाहिए, एक्चुली आनन्द के पैदा होते ही, हमारी जिंदीगी म है अनन्दनाक ग्या, मेरा दिन इसी से शुरू होता है, उटखे आनन्द, स्कूल बस आ गई है, नाष्टा कर लो आनन्द, खाना खालो आनन्द, सोचाλλά आनन, आनन, आनन्द, ये नाम ही मेरी सिंदिगी बन गया है, आनन्द, वन ओ आफ थीर मॉस्टिंज पार्ट आफ और लाइफ इस मैरेज शादी कराने के लिए लोग हजार जूट बोलते हैं पता है क्यों ताकि शादी के बाद जूट की जगा ही ना रहे बी आउनेस्ट विदियो पार्टनर रिष्टे में सच्चाई का साथ जरूरी है और वो तो तेरे पास है ही अक्षरा कभी दुखी नहीं होनी चाहिए दुखी होगी भी नहीं ए शादी के बाद मा को भूलेगा तो नहीं न मा की बात सुनकर थोड़ा सेंटी हो गया आप सबने मेरे बारे में कितना अच्छा कहा पर मैंने तो सब जूट कहा मुझे लगा अक्षरा मेरी बात मानेंगे वेट करता रहा जूट बोलता रहा कि अब और नहीं यह शादी नहीं होगी यह शादी आप सब्सक्राइब अच्छा आप ना टाइम क्यों लगा तुझे तुझे पता है ना में यूज जा रही हूँ वैसे आनद आने वाला था ना का है वैसे कुछ महिन बाद तुमें भी इस जेल को जहलना ही पड़ेगा अच्छा ये बता हम दोनों में से सुन्दर कौन है तुम सुन्दर हो ये नशीलिया अरे क्या लाइन मारीया तूने शुक्रिया शुक्रिया अरे टाइम हो गया तू क्या पीएगी तुम्हारी मर्जी में किया प्योंगा तू पीओं हम जा रहें अपना काम कर से हुआ कऊ बॉट्का दुनिया में लड़किया आगे निकल रहे हैं सोना था पर पीने में भी अपने से आगे है मेरे भाई महीं क्या सैंपल है क्या चल बॉटल रख्याओं मृष्टर भूर्साग। करताए अननृ ऑटिर चौह वेजिए, करता हुड़ी हां। यहां थोपीत बंचाए रूला अननृ कोई बात नहीं, लााइट लो मैंने लाइट ही लिया था पर वही ज़्यादा चड़ गया इस नाच्रल लड़कों का खाना बनाना लड़की का पीना ट्रेंड हो गया है मैं ट्रेंड फॉलो कर रहा हूं चरा हमारे विजेवाड़ा की लड़की अभी कम नहीं है वैसे हमसे किसी का कॉंपटिशन नहीं है व किस कापी है मैं नहीं हमने कू किस दो कापि है ऄं यह यह सही है वैसे मुझे पीना हो तो मिःगर में एक्दम फुल स्टॉक रहता है पीना हो तो पापा के साब ही उनका वो गाना-गाना मेरा उनके साथ पीना संद्व liका है पता है तुझे भी आ रहा है तो खाये था न मैंने पीजा एक्षरा टिस टूमच अक्षरा तुमसे बात कहूं जब मैं तुमसे पहली बार मिला था ना तब से तुम में बहुत चेंजेस एंड लाइक है अनन मैं वाइन पीना जाते थी पर वाटका पी गए ताट्स वाइब तुम ने कुछ नहीं कहा हूं यू गेव में माइश पेस थांक यू यू नहीं वाट रिली लाइक यू हाँ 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 I really like you हाँ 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 तुम विजयवर्ण को डीप लगी हो ना तुम मुझे इतनी किसमत करो अगर तुम्हे उटी हुई तो तुम्हे उटी हुई तो उसका रीजन मुझे समझे लोग मासी, आज चो इस ने पी कर तेमाशा किया वो छोटा-मोटा नहीं था आनन को गली-गुमाया होगा इसले, हैना आनन? हाँ, वैसे भी, वाइन कितना भी पी ले चलता है, हेल्थ के लिए अच्छा होता है न? बड़ा वकील बन रहा है और हमने वाट का पी है, यह पता है मासी को हम मासी से कुछ नहीं चुपाते, भीर्चा मासी की बहुत रिस्पेक्ट है साइकॉल्चिस पर प्रिफेशन, इंडिपेंडेंडेंट लेडी, शहादी भी नहीं की आनन्द, पता है अक्षरा ने मुझे ही, तुम्हारे बारे में सब कुछ बता दिया अपनी मा से जादा, वो मुझसे ही क्लोज रही है यह दर राइट चॉइस फॉर है मासी, दही है क्या देखा न, आते ही पहले ओमलेट मांगने लगे, और देखो अब महरानी को दही चाहिए तब चड़ी थी, अब उतार रही है फ्रिज में होगा अक्षरा शुरू से ऐसी ही है शेस अ वेरी पूर डिसीशन मेकर इस लिए लोग इसे कन्फूजन ग्यूटी कहकर बुलाते हैं यह वो एक कोश्यन मांग जैसी है इससे कभी आनसर dabei मत करना जाता मांट फ्रूम जायन को से बातंग में है इस पूम ई लूम में समझ आया ना वो तो बस ऐसे ही बोल गई अच्छा कवरिंग तो मस्ट करते हो तुम आधी रात को पी कर सरकों पे घूमने लगी है आपकी बेटी सुन रहे हैं ना लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे बोलिए सुहाग रात को दूद के गिलास के बदले बियर गिलास से इंटर करने वाली दुलहन कैसे दिन आगे कल जब आपकी बेटी के बारे में पेपर में आएगा तो अराम से बैठ कर पेपर पढ़िएगा आधी रात को घर आती है आप कुछ पूछेंगे नहीं क्या लेट आने पर माने गुस्से में आकर बच्ची को डाट दिया और बच्ची अपना घर छोड़कर चली गई आप मुझे धमका रहे हैं मैं तो न्यूस पेपर पढ़ रहा हूं है मां कब से मांग रही हूं सरफटा जा रहा है मेरा कॉफी दे दो ना कॉफी नहीं बेटा वोट कला के देती हूं ना बर्फ के बिना तो वो नहीं पिएगी मां सुनिये ना सामने वाली कावेर को देखिए वो लड़की कॉफी भी नहीं पीती है क्या है बहुत हजी आ रही है नहीं पेपर पढ़ रहा हूं देख तू रही हो अब आपका हो गया ना ठीक है दीजे क्या कहते हैं तो पंडी जी से बात कर लूं मैं पहले उसकी फैमिली से बात कर ये मुझे लगता है वो लोग भी हमारे बुलावे का इंतजार कर रहे हैं हूं किंभी फोन बज रहा है वाँगों चुछ पता ही नहीं चला हां तुझे कैसे पता जाले का मैं लता जी का बोल रहा हूं जी मैं लटा जी नाम क्यों ले दे हैं हादत हो कहा है ना नहां कि हानुमंत राव बोल रहा हुं है है। थीक है ना सब अच्छासी ना लता जी तो बहुत खूश है जो से आप मेरी पतनी का नाम कैसे जानते हैं आपने अभी तो कहा था कि आप लटा के हस्वेंट बोल रहें हैं मैंने इब लाने के लिए पोन किया था अगनी की रसम अगर पूरी कर लेते तो आनंड लक्षरा के बारे में मिलकर रही है आनन्दो रक्ष्रा के बारे में बात करनी है, जी बोलिए, बात करीए, बोलिए, तो फिर आम मिलते हैं, ज़रूर जी, जल्दी, ठैंक्स जी, रखता हूँ, अरे मेरी, अस्पर मिलेंगी कहां, यह तो पूचा नहीं, तो पूचा क्यों नहीं आपने, अब क्या करूँ, जैसा बढ़ा हो गया है, अकलिक्तम बच्ची जैसे है, मैं कुछ औरी समझ रहा था, भाई साब, अब मैं अपनी बेटी की क्या तारिश दूच जैसी साफ बच्ची है, हमारी अक्षरा, कॉफी भी बना लेती है, कॉम प्लैन भी बना लेती है, मेरी बोते के साथ घर तो ब पैसले लेने होते हैं, उसके लिए तो हम लोग आई ना, यहां मजाखी चलेगा या शादी के बात भी होगी, वा, क्या बात कही है, मा, भाई साब, शादी से याद आया, मुहरत आप लोग तै करेंगे, या फिर हम तै करें, कोई भी तै करें, क्या फर्क पड़ता है, हम सब करना है, तो शादी के मंडब से लेकर सारी तैयारिया मैं खुद देख लूँगा, आप हापी ली रिलाक्स हो जाऊंकिल, ओके, लड़के वाले, लड़की वालों की अब बिदाई करेंगे, बिदाई तक तो ठीक है, लेकिन दहेत सामने से नहीं मांगना चाहिए, यह क आजकल बच्चों को सिर्फ एक ही चीज़ चाहिए, प्राइवेसी, अक्षरा, आनंद को उपर ले जा और अपना गार्डन दिखा दो, वो, वो, वाट अ गार्डन, तुमारे फादा दी है ना, इसके वाडन, हेई, तो प्रिटी, तो ग्रीन, तो ब्यूरिफुल, आनंद, हम जब से मिले हैं तब से अब तक, वक्त कैसे बीद गया पता ही नी चला ना, या, आई नो, हमारी पहली मुलकात तुम्हे याद है क्या, हाँ, विजे वाड़ा टु हाइदरबाद बस में, कैसे बूल सकता हूं, तुम पर तो मैं उसे दिन फिदा हुआ, मुझ में क्या द पर तक वेट कराया है ना, वेट करता रहा, करता रहा, आट लास्ट कॉल तो आया, वैसे तुम्हे मझ में क्या अच्छा लगा, तुम्हारा केरिंग नीचर, अनन, त्दैंकीू, आनन, आफ तो तॉक्त तु ई, अल राइट, लीज, अब बो, ट्या है ना, अनन, मैं एक सा शादी इंगेजमेंट इतना फास्ट होने लगा है तो मुझे टेंशन हो रही है शादी के नाम पर हर लड़की को टेंशन होता है अगर तुम्हें भी है तो इसमें कुछ भी अपनॉमल नहीं है उसे भी बड़ा डिजाइनर एक और है जो भी होने वाला है वो डिजाइन करता है हम तो बस कटपुतली हैं हेलो राइटर सहब अपने डियालोग्स आड्स में इस्तिमाल करना अक्षरा पर नहीं एड से याद आया कला मंदर के लिए नया आड करने जा रहा हूं कॉनसे राइटर भी मैं हो जिंगल भी मैं ही लिखुँगा कॉन्टेंट जबर्दास्त है सुना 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 कला मंदर की नहीं साडियां सस्ती टिकाव कई साडियां शादी के घर में अल हापी लेडिज के लिए स्पेशल डिसकाउंट्स कला मंदर कला मंदर टक्स्टाइल टिक टॉक बाभी बाप्रे शाती कोई च्छोटी चीज थोड़ी है ये मंदब जेवर साडियां कपड़े मेहमाणों की खाते आप टेंचन मत लीजे भावी सब लोग मिलके करेंगे तो सारे काम आराम से हो जाएंगे बहुत शुक्रिया भावी आपकी ये बात सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा हम वेसे उपर क्यों आए हैं टाइम वेस्ट करने के लिए क्या हम बोलो क्यों आए हम विजयवाडा के लड़के बहुत रोमेंटिक होते हैं कुछ भी करते हैं बहुत रोमेंटिक लिए करते हैं आनन क्या कर रहे हो तुम नहीं चानती क्या मा कभी भी उपर आ सकती है मा तो न मैं तो फसाईलव भी बूलने आया था मैं कहीं भी शुरू नहीं हो जाता मतलब मैं इसा करती हूं क्या उस दिन मुआ मुआ करके तीन पपी दी और आईलो भी बोला तुमने कहां उस रात को मुझे सिर्फ आईल अप व्यू तक याद है तुम लड़कियां कभी मानती नहीं न हुआ वे जाता है आनन, मुझे तुम्हारी फैमिली बहुत अच्छी लगी, आपको अच्छी लगी सब स्वीट बहुत खाते हैं, इसलिए सब लोग स्वीट है लिसेन, मैं बार बार एक ही बात कर रही हूं, ऐसा नहीं लगता तो समझ गया, बोलो हमने जो डिसिशन लिया, वो सही है ना किसलिए? शादी के लिए थोड़ा टाइम लेकर, एक दूसरी को थोड़ा और जादा समझ कर हेलो, तुम्हारी नीज़ा मासी ने बिल्कुल सही का था, तुम पक्का कन्फूजन पार्टी हो देखो, अक्षरा, शादी से पहले एक दूसरे के बारे में सब जान लेंगे तो IPL मैच का हाइलाइट देखने जैसा होगा अगर शादी के बाद जानेंगे तो लाइव मैच की तरह आगे क्या होने वाला है उसका एक्साइटमेंट बना रहेगा अरे क्या हुआ आउट हो गया यार तुम मुझसे बात करते हुए मैच देख रहे हो क्या हाँ तो उसमें क्या हुआ आज इंग्लेंड वसेस ऑस्ट्रेलिया का मैच चल रहा है पर वो इंडिया का मैच तो नहीं है न देखो अक्षरा जब हमारे अडोसी पडोसी लड़ते ह यह यह वह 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 बहुत बढ़ी आच चल रहा है थोड़ी देर बात कहलता हूं आ और राइट या भाई झाल आ यह वाई कश्या देख अ बाइट विचे आ यह है है कैसी व विसक्ति शीदा पॉइंट पर आता हूं मैं तुमसे स्वरी बोलने आया हूँ आइनों ये तुमारे लिए सुर्पराइजिंग होगा हम दुनों के भी जब ही प्रॉब्लम हुई है तुम ही पैच अप करती थी पर इस बार तुम नहीं आया मैं बहुत रेस्लेस हो गया आइनुव दूम्तिंग रिली रॉंग कुछ तुम मैं सोरा था तब मुझे समझ आया मुझे सौरी बोलना चाहिए गुट अच्छली मुझे लगा था कि तुम मुझे इग्नोर करोगी या मुझ पर चिलाओगी बढ़ तुमारी स्माइल देकर और तुम्हे इतना कूल देख और आम रिली हैपी सच बताऊं तो उस दिन लुक विजय, डूंट राइट कॉन्विंस मी लट्स नोट दिग इंट पास्ट अहाँ इमोव डॉन, मेरी शादी उने वाली है उसका नाम अनन्द है वो भी विजय वारा से है अक्षरा, I know it's my mistake but how can you do this to me? I'm not answerable to you anymore, Vijay So, तुम्हे ने शादी के लिए हाँ के दिया है क्या? तुम्हे ने शादी के लिए हाँ के दिया है क्या? हमेशा सारे डिसिजिंस लॉग रं के लिए वर्क आउट नहीं होते हैं कुछ डिसिजिंस फास्ट लेने चाहिए पता है आनन में मुझे सबसे जादा क्या पसंद है? गल्ती चाहे मेरी साइट से हो वो हमेशा मेरे साथ ही रहता है इसलिए वो बहुत इंपोर्टन्ट है So, let's move on That makes sense Bye क्या मैं कभी कॉल कर सकता हूँ अगर कोई प्रॉब्लम ना हो तो Of course Vijay तुम कॉल कर सकते हो Bye Bye अक्षरा की शादी तै हो गई है ये सुनकर बहुत खुशी हुई भावी हमें अपनी और बच्चो की शॉपिंग करने नीच चाहिए 10-15 दिन पहले सब खातम करना होगा हमारे पोटे की शादी तै हो गई लड़की बहुत सुद्दर है अरे मोहरत बताते हैं सबको बताएंगे इतनी भी जल्दबाजी क्या है एक बात तुमैं भूली गई हर गंटे लड़के वाले को चाय नाश्ता देना पड़ेगा आनन को तो चाय बिल्कुल भी पसंद नहीं ओली कॉफी कॉफी और चाय तो होती रहेगी महमानों को मिठाईयां भी तो देनी होगी अरे उन्हें अगर शुगर हुआ तो मूँ खोलते ही अपशकुन बोलती है रती भर की अकल नहीं है कभी तो अच्छा बोला कर बे अकल कहेंगी बच्चो और बड़ों के लिए कोल रिंग्स और आइसक्रीम भी तो चाहिए और अगर शाम को हाड रिंग्स मागी तो पहले इसे कमरे में बंद करो महरत बंड़ने का होगा तो अच्छा होगा शुरिये जी लेकिन आधी रात का महरत मत रखना अरे वीकेंड होगा तो सही होगा भाई छुट्टी मिलने में दिक्कत होती है भाईया शादी कम से कम चार दिन की होनी चाहिए किसी भी सब्रदाय से हो बस अच्छे से होनी चाहिए मेन्यू में पापर जरूर होना चाहिए लीजे कौन सा बुप करूँ मासी आनन के मेकप के शलमयदारी मेरी है आप चिंता न करें अब क्या करने है पापा हाँ घर बना कर देखो शादी करके देखो कहते हैं दोक्त क्या हम उसमें पटरसक्ज क네ई और गया नहीं है पापा है अब क्या क्या करूँ मैंने तो लिखा था पर केटरिंग वाले ने कहा कि बच्चों को चॉकलेट ज्यादा पसंद है इसलिए चॉकलेट लिख दिया पर आपको तो पता है मुझे बटरस्कॉच पसंद है हाँ अक्षरा पर वहाँ तुम मेरी बीटी नहीं हो दुलहन हो वहाँ वैसे भी वहाँ मंडप में बैठकर तुम आइस्क्रीम खाऊगी क्या शादी करके मंगल सुत्र पहन कर अपने घर चले जाना है और फिर अइओ क्या होगी है तुमें पापा शादी के बाद जिंदगी एकतम बदल जाती है क्या स्रेस्टिक्शन ंजादा हो जाय strollाएंगा क्यां बता है अक्षर जब तुम चोटी थी, तुम्हें याद है? पायल चाहिए, पायल चाहिए, कहकर बहुत जिद्किया करती थी कई दुकानों में घूमने के बाद, तुम्हें जो पसंथी, वही पायल लेकर आया वो बहुत मजबूत और वजनदार थी, पर तुम्हें वही चाहिए थी तुम फिर उसे पहन कर घर में इधर उधर घुमती रहती ये दिखकर मैंने यूही पूछ लिया, बेटा दर तो नहीं हो रहा तब प्यार से तुमने एक बात कही थी, नहीं पापा, ये मजबूत है, भारी है पर जब चलती हूँ तो इसकी चंचन की आवाज मुझे बहुत अच्छी लगती है बाबा, इसे मैं पहने रखूँगी शादी भी वैसी है, थोड़ा डर सा लगता है, थोड़ी दिक्कते आती है, थोड़ा दर्द भी होता है पर आने वाली जो खुशिया होती है, छोटी मोटी नहीं होती, बेटिया तो पराया धन होती है, उन्हें जाना ही पढ़ता है, ये, चुपो जाए, क्यों ऐसे ये, हम लोग अपने फाम हाउस जा रहे हैं, हमारे पुष्टैनी घर, हम हर साल जाते हैं, पहले भगवान की पूजा करते हैं और भोग रखते हैं, फिर फुल एंजॉयमेंट, तुम भी क्यों नहीं चलती, क्या बेटी तुम अपने प्रिता से पर्मिशन चाहिए, क्यों अपने बेटी को इतना दबा के रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, वैसे आप मुझे क्यों पूछ रहे हैं, आप बस ओडर कीजिए, आपसे वो मेरे घर की बेटी नहीं, आपके घर की बहुत समस्य है, ओके, ओके, इस खुशी के मौके पर, आप चाय बना दीजे, पापा, आप टीवी ओन कीजिए, और मैं अक्षरा को लाइन में खड़ा करेगा, पापा, आनन, मेरे लिए, नई, वेटर के लिए है, जाके दे दो, सॉरी, हे, बहुत सुन्दर है, मैंने सिलेक किया है, मुझे टी ट्वेंटी मैच और टाइटन वाच बहुत पसंद है, वाउ, हे, हे, इधे तो, टू रेट वेल्वेट कापकेक्स, वन क्लाप सेंविच, बहुत है, मुझे नहीं पुछो के, तुम्हारे डिसाइड करने से लंज कहीं, डिनर टाइम में ना बदल जा, इसले मैं और करा, वान सेकंड, येस प्लीज, हाम विजय, मैं तुम्हारे नंबर मैंने कहाना विया फ्रेंड, अब बोलो, साड़ी, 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 मुझे बोलना चाहिए, ये बहुत अच्छा है, तुम फोन पर टिनु मैंने स्टार्ट को दिया, हाव इट, कैसी है, हाँ, हाँ, बहुत अच्छा है, हाँ, बहुत अच्छा है, हाँ, बहुत अच्छ You know what? होने वाला पती सामने और साइड में जाकर बात कर रही हो, तो पका उसका एक्स बॉइफरेंट ही होगा. इस दुनिया में बिना धर्म का इंसान होगा, लेकिन बिना पास्ट का नहीं. तुम दिन बर दिन डिफरेंट लगने लगे हो. विजे भी बहुत दिफरेंट इंसान था, इन फाक थोड़ा मेंटिल भी था. ऐसा क्या हुआ? अरे, पूश्चा था नंबर डिलीट कर दिया क्या? He's mad. इसमें क्या हुआ? भारगवी का नंबर अब भी मेरे पास है. बताया था ना, कॉलेज लव. उनके साथ फ्रेंडली रहना गलत थोड़ी ना है. बैसे उसने कॉल क्यों किया था? बेसिकली वो भी विजे वाड़ा से है. विजे वाड़ा और हैदराबाद दोनों में ही उसके बुटीक के ब्रांचेस हैं. कुछ सारी डिजाइन्स में मुझे हेल्प करने के लिए कह रहा था. हाओ के ना है? इस ओके. तुम दोनोंने इससे पहले भी एक साथ काम किया था, ना? दुबारा करोगी तो क्या जाएगा? तुम्हें चलेगा? तुम्हारी चॉइस है. कहाँ काम करना चाती हो, किसके साथ करना चाती हो? तुम्हारी मर्जी. आई यू शॉँ? तुम पीकर गिर सकती हो, ये मुझे यकीन है, पर दुबारा उसके प्यार में गिरने का चांसी नहीं है. बेसिकली इस आनन्द के पास ही एक मैजिक है, और उसमें से कोई बाहर नहीं जा सकता. बुम बुम बुम. तुम्हें थोड़ा ओवर कॉन्फिदेंस है ना? ओवर कॉन्फिदेंस नहीं, ओन हर कॉन्फिदेंस. मतला? ओन हर कॉन्फिदेंस. वो मेरी है, ये confidence जो अपने आप पर भरोसा करता है, वो दूसरे पर भी करता है किसी बड़े आद्मी ने कहा था कौन? मैंने ये तो पक्का थुमारे विजयवाडा की स्मार्टेस है ना? थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू थैंक यू, सर्थ ये सर्थ उच्टीन, खराते हैש दिएर खकान pols मैं सब कितना मिस्क्या जांतीयो मैं सिफ एक वर्टिकल डिशाइंस को जिल्यक्षान संमाज्ता था आध counselors suggest किया तुमने और शॉड पर पस लगाए लगाने का थी तुम्हर ही था अमेजिंग क्लाइन को तुम्हारे डिजाइनिंग स्टाइल बहुत अच्छा लगा अब समझाया उन लोगों ने सिफ तुम्हारे डिजाइन्स ही क्यों मांगे तुम्हें सौरी बोलने के हिम्मत नहीं हो रही थी वरना हमारा बुटीक तो नजाने कहां होता ओ अच्छा तो इस वज़े से तुमने सौरी बोला था नहीं नहीं बिलकुल नहीं ओके एनिवे मुझे जाना होगा आनन हैदरबाद आ रहा है ओ सो मा ने उसे डिनर पर इन्वाइट किया है बहुत ज़्यादा पसंद करती है उसे मुझे जल्दी घर जाकर रस्मलाई बनाना सीखना है आनन की फेवरिट डेजर्ट है सो अब तुम हुमारे विजवाड़ा की लड़की बनने जा रही हो ठीक है मैं चलती हूँ अक्षरा फिर्स लव इस अमोस्स मेमरेबल कहते है इनकेस तुम्हारी शादी फिक्स नहीं होती तो अगर मैं स्वारी बोलता तो क्या तुम मुझे दुबारा कंसीडर करती दीदी खीर तो बहुत ही चेस्टी है आनंद होता तो और भी मज़ा आता ए एक काम करें क्या अगर कल कोई विजवाड़ा जा रहा है तो उनके हाथ बिचवा देते हैं कोई ज़रूरत नहीं है रसमलाई तो क्या पानी भी देने की ज़रूरत नहीं है कुछ ज़्यादा ही गुस्सा नहीं आता तुझे तो क्या हुआ मा कल सारे काम को साइड में रखकर मैंने उसके लिए रसमलाई बना के रखी थी और उसने फोन पे आना कैंसल कर दिया सुभह से तुझे कॉल कर रहा है तेरा ही नंबर नॉट रीचिबल था आहां ये आया एक और जूट मुझे कॉल करता तो मैं गुस्सा हो जाऊंगी इसलिए उसने आपको कॉल किया देखो अब उसका एक भी कॉल आया तो मैं तो बात नहीं करने वाली ऐसी बात नहीं करते है बेटा इतनी छोटी-छोटी बातों पर जगड़ा करते तो तू पैदा नहीं होती और आज नराज भी नहीं होती आज की लड़कियों को बिल्कुल अकल नहीं है ये और इंके कन्फूजन्स देखो ना मासी कैसे उसकी साइड ले रही है मासी ये लड़के ना लड़कियों को मैनेज करना बहुत अच्छे से जानते हैं शादी तो फिक्स हो गई ना अब मैं खुद उसके पीछे भागूँगी ये उसको भरोसा है आनन भी ना बागी लड़को जैसा निकला अरे वो मुझे फोन नहीं करेगा तो मुझे गुसा आए गई उसे पता नहीं क्या तब भी उसने मा को फोन कर दिया क्यों मुझे कॉल करेगा तो मैं घंटे बार बात करूँगी इस बात का डर लगता है उसे अरे, जाने देना, आनन ने तो तुझे कॉल किया था, तेरा ही फोन नहीं लग रहा था, बेचारा, उसकी क्या गलते बता, अरे मासी, ये बाते लड़के अपनी बातों को कवर करने के लिए कहते हैं, मेरा फोन दिन बर रिंग पर रही था, बहुत काम था मुझे, चाहो तो पूछ लो, दीदी बता रही थी कि तु दुबारा विजय के साथ मिलकर काम कर रही है, तो क्या, आनन इस बारे में जानता है, हाँ जानता है, उसे कोई प्रॉबलम नहीं है, अच्छी बात है, मासी, सर्प्राइज तो ये है कि विजय मुझे सौरी बोला, तो क्या, विजय उसने सौरी बोला, अभी तक उसने अपनी लाइफ में किसी को भी सौरी नहीं बोला है, अपनी गलती कभी नमानने वाला विजय आंखों में आसू लेकर सौरी बोल रहा था, मासी, तो जाकर पेपर में छपवा दे, ऐसा क्यों, इस टू लेट, इतना आसन तो करती है न, आनन की छोटी सी गलती पर उस पर गुस्सा मत हो जाना, ओके, आज विजय ने मुझसे एक बात पूछी, मासी, अगर तुम्हारी आज शादी फिक्स नहीं होती, तो तुम मुझसे शादी करती क्या? तो एकसप नहीं करेगी न, आक्षरा, तुम दोनों अलग हो गया थे, तेरी उसके साथ हैपी मोमेंट्स बहुत कम थे और जगड़े जादा होते थे, पास की वज़ए से अपने प्रेजन को खराब मत कर, फ्यूचर में बहुत प्राब्लम्स होगी, आनन्द बहुत ही अच मिलूंगी ऐसे हाथ तुछ से में, जैसे नदी से जहर ना मिले ना है अब कोई बंदिशी, तेरे हाथ में हमेरा हाथ है बातों में तेरी आँखों में तेरी मेरे देखा खुद को सदा तु है मेरा जान और मैं तेरी मेरे देखा खुद को सदा तु है मेरा जान और मैं अच्छे से खाना वाह पशली का सारन बहुत अच्छा बना है अगर वो भी यहां होता तो कॉन अंकल आपके दोस्त है क्या अच्छा मेरा बेस्ट फ्रेंड डॉनि लॉकर अच्छा तुम्हें तू नहीं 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 तुम्हें यह ब्राण पसंद नहीं नरेश विस्की नहीं यह तो वाटका वाली है जिन हाइद्राबाद से मिलने के लिए वाइन पीने गई थी और कि आज दोस्तों ची पर आँ वाटका के शौक के मारते ए और उसके बाद आनंस जोन जाना पर ब láब इतना हासना है शादी के बाद बिल्कुल सब्सक्राइब अब तो ही श्रू हो गया कि थाई अक्षरों में तिरा मेरा नाम हे लिखा आकाश और समंदम से ने बनाई सारा जवाँ दून्डू जो इस जहां में ना मिलेका तुछ साव्या अरे यार दीदी बोलो मैट्स में मेरी थोड़ी हेल्प कर दो तेजू कल मुझे वेडिंग कार्ट सेलेक करने के लिए विजेवाड़ा जाना है यार दीदी परसो चले जाना प्लीज मैंने अल्रीडिट बुक कर ली है अब आपको बहन से जादा शादी इंपॉर्टेंट है सही कहते हैं लोग नए रिष्टे जुड़ने के बाद ना लोग ना पुराने रिष्टों को भूल जाते हैं अपने सड़ेवे एक्जाम्बल अपने पास ही रख वसे नेक्स्ट यह मैं यहां होंगी नहीं तो तु क्या करेगी तु पढ़ाई कर मैं आनन से बात करके आती हूं हाई आनन क्या कर रहे हो यह ओनलाइन शॉपिंग कर रहा हूं कौन से कलर की शिर्ट लू यह सोच रहा था तुम्हारे उपर ब्लू शिर्ट बहुत अच्छी लगेगी हाई थिंक यह राइट लाइट लाइट होगा तो और भी अच्छा लगेगा इन फाक्ट वाइट उपर बहुत सुट करेगा मैं तो अपनी शॉपिंग कर लूंग लेकिन तुम बताओ अब बताओ अब अब वाइट वाइट उपर अब तुम्हारे वाइट नाव बज़ पिक अड़ोगे क्या हम हम अधराबाद मेरे तो कैसे पिक अड़ाइट बाभु विजय वाड़ा कल मैं तुम्हारे गाओ आरी हूं ऑ क्यों साथ एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट डिसक बहुत मुश्कल से मिले हैं अम्रेली सोरी बर मैंने ओलरी टिकेट सब्क कर लिय है अ उस टिकेट का क्या यह मैच पिर से नहीं होगा वरी इंपर्टन अच प्लीज अंडर्स अडर्सटान इसके शोब खिए सोश्वी थैंक्यू सो मच अच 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 तेजू, तुझे डाउट्स क्लियर करने थे ना, यहां आजा क्यों दीदी, जीजु से रोमांस हो गया IPL मैच है, सुनराइजेस वर्सेस मुंबई इंडियन्स क्या हुआ, आप ना अराज हो गई मैच के चक्कर में, वो अपना वेडिंग कार्ड सेलेक करने की बाद भी भूल गया आपने फिर भी कुछ कहा क्यों नहीं? दीदी, आपना बहुत बदल गये हो, अगर वही विजय होता तो अब तक दो फोन के टुकडे टुकडे हो जाते बट आपने जीजु को कुछ भी नहीं कहा हम, I think, शादी के बाद, गल्स हैव तो चेंज, सही कहाना दीदी गुट नाइट नाइस वेरी नाइस थांक यू पर गॉल पर गॉलाया, वरना मैब तक हाइवे पर होता I was just about to leave वैसे, इतना अर्जंट क्यों मिलना था? Anything specific? कुछ नहीं, just like that तुम्हें अपनी इंगेश्मिन की फोटोस भी तो दिखाने थी ना तुम बहुत सुंदर हो थांक्स, कॉम्प्लिमेंट था इससे पहले तुमने मेरी तारीफ का भी नहीं की इसलिए दू चली गई कार रोकने के लिए चिल्दा रही थी हाँ, और उसके बाद मुझे अकेले छोड़के चले गए थे ना मैं क्या करता अक्षरा, तुम गुस्से में थी कार रोकने के लिए कहा, रोक दी उतरकर बाई बोल कर चली गई I too was in a bad mood मैंने भी नहीं रोका Thanks, मुझे ना रोकने के लिए उस दिन से ही मैंने किसी और पर emotionally dependent होना छोड़ दिया हमेशा के लिए बटक्षरा, एक बार मेरी बात तो सुनो, फ्लीज One minute Hello, Anand हाँ, बोलो Okay, कब? कल ही ना Sure, sure, once I reach हाँ, मैं पहुँचती ही, तुम्हें कॉल करती हूँ या या लूब रव्ल एई, चल कपड़े फोल कर यह रख ले, आनंद के लिए बेसन के लड़ू यार से रख लेना उसे बहुत पसंद आएंगे आपके पेटू दमात को कुछ भी खिला लो वो कोई बकासुर से कम है, अरे चुपकर यह क्या है, आनंद के बारे में कुछ भी बोलती रहती है क्या हुआ, आज यहां मीटिंग क्यो रखी है देखे बापा, आपकी बेवी आपसे ज़्या आनंद को पसंद करने लगी है अरे, वो दामाद है ना अगर उसको खुश रखेंगे, तो वो तुम्हें खुश रखेगा इसलिए तु इतना अर्जंट में क्यों जा रही है तुझे बुखार भी तो था ना ये, ये उनकी शादी के पहले दिन के लिए है उन्हें अभी खुश रहने दो, बाद में सिर्फ मेमरेज इसे भी रख, वहाँ पहुंचते ही मुझे मेसेज करना क्या हुआ क्या हुआ मैं नहीं करूंगी तो आप तो जरूर कॉल करोगी ना ममा बेटी पहुंच गया, सब ठीक है ना ये छोटा-छोटा प्यार कितना सुन्दर होता है ना मा कहा हो, किस के साथ हो खाना खाया क्या, घर कब आओगी ऐसे मुझे कई बार मेसेज किया है ना आपने पर मैंने कभी आपका रिप्लाइ ही नहीं दिया I'm sorry मा क्या बोल रही है शादी के बाद सब कुछ पहले जैसा नहीं रहेगा ना मा मुझे ये सबजी अच्छी नहीं लगती पाहा से प्लीज ओमरेट लेके आ जाओ ना पापा से जगर कर रिमोट छीन कर टीवी नहीं देख सकती जब मर्जी बिस्तर पे घंटों सोई रहना जैसे चाहे वैसे रूठे रहना ये सब अब नहीं हो पाएगा ना मा सास ससूर चाहे जितना प्यार दे दे वो मा पापा की जगे नहीं ले सकते मा यहां मैं बिल्कुल अपने मन के हिसाब से रहती हूं मा वहां उनके हिसाब से रहना पड़ेगा जब वहां होंगी तो तुम मेसिज करोगी ना अक्षरा क्या सब ठीक है वहां तब में रिप्लाइज ज़रूर करूंगी मा अलमिस्यों मा हेलो आनन मैं पहुँच गई कहा हूं तुम तुम पहुँच भी गई या तुम आ रहे हो ना मुझे पिक करने के लिए या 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 आ रहा हूं आ रहा हूं तुम तिदा हमारे घर चली जाओ ना तुम्हारा घर गाउं के उस तरफ है पहले आके मुझे पिक कर लो ना आ रहा हूं ना आल बी दे अच्छा लिसन तुम पहुँचने से पहने मुझ स्कॉल करना ओके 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 बाई ब्रो थर्ड लाइन बहुत इंपॉर्टन्ट है बेज बड़ा दे हेलो तेजू एक्जाम कैसा रह तेरा बढ़िया ओ वेरी नाइस अच्छा ठीक है आते वक मैं विजेवाडा के सारे फेमिस स्वीट्स लेकर आऊंगी ठीक है ना पहले मुझे आनन से मिल ले दे वो अभी मुझे पिक करने के लिए आ रहा है मैं बाद में बात करूँ बाई गाईज अपना ट्यून तो बढ़िया है पर थर्ड लाइन में मजा नहीं आ रहा हमारा एड क्या है एक लड़की एक लड़के के लिए वेट कर रही है वो लड़की बहुत इगली वेट कर रही है बॉइफरेंड का वेट करते हुए औक सो मिनरल वाटर से अपनी प्यास ब पुझने वाला जो मूड है ना ट्यूनर का इफेक्ट चाहिए उसमें हम ओ गाईज वन सेकंड जस्ट काल हेलो कहां हो आ रहे हो के नहीं भूल गए क्या 10 मिनिट्स बस निकल रहा हूं अभी तक निकले भी नहीं हो तुम ओके 10 मिनिट्स मैं आ रहा हूं आनन तुम्हारे प तुम्हारे आने तक मेरा काम भी खत्म हो जाएगा और तुम बस्टॉप के पास हो ना और मेरी जगा तो बाबा होटल के पास है ज्यादा दूर भी नहीं है आनन मुझे नहीं पता ये बाबा होटल कहा है इतने कॉम्प्लिकेशन किस लिए हैपिली आटो लो पांच मिनिट पांच जाओ कि बाबा होटल पहुंचते ही उसी रूट पर स्ट्रेंट जाते हुए लेना सेकंड लेप नो अक्चली थर्ड लेप समझ गई ना वो सड़क के पास पहुंचते ही मजे कॉल करना मैं पहुंच जाओंगा और तुम्प्लिकेशन झांच अनन्द है सॉरी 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 रियली सॉरी प्लीज फोगिव में लेट हो गया बहुत ट्राइए किया तू मच अव वर्क अरजेंटली एक ट्यून डिलिवर करनी थी इसलिए लेट हो गया थैंक्स मेरा वेट करने के लिए मैं चलता हूं अाँ मैं आनन्द वीजे ओ विजे वॉडेफूल अरे जब ये तुम्हारे साथ ही था तो क्या प्रॉबलम थी बुलाया तुम ही था तुम नहीं आये तो ओ या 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 ये भी विजेवडा से है ना अक्षरा ने बताया था तुम भी विजेवडा के हो गुट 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 क्यों ना हम तीनों मिलके लंच करने चलते हैं नो थैंक्स मेरी क्लाइन के साथ मीठिंग है I gotta go वैसे भी तुम हो ना मैं चलता हूं अक्षरा थैंक्स बाई तुम रुखो विज्एक क्या हो अक्षरा क्यों इतना गुस्सा मैंने बताया था ना अर्जेंट काम था इसलिए लेट हो गया यकीन करो मेरा कमान या रक्षरा कभी-कभी हम काम में अटक जाते हैं इतनी इसी बात पर इस नौट अ बिग डील अनन्द तुमने मुझे वेट कर आया और सिर्फ एक सौरी बोल रहे हो दाट सित इतना ही ना मुझे यहां आकर तुमसे मिलने के लिए बहुत प्रिपेर करना पड़ता है मैं हर रात पापा और तेजो के साथ वॉक करने के लिए जाती हूँ पर कल रात मैं नहीं गई क्योंकि आज मुझे जल्दी उठना था और उठकर मुझे तुमसे मिलने के लिए यहां आना था यहां आने के लिए मैं सब कुछ सब कुछ साइड में रख कर आई मेरी तब्याद ठीक नहीं थी फिर भी तुमने बुलाया तो मैं आई और तुम अब क्या बोल रहे हो वट इस बिग डील कहा न तुमने मैंने अपनी सारी प्रियॉरिटीस चेंज कर दी हमारी शादी के लिए और तुम अरे कमोन अक्षरा बताया ना लेट हो गया मैं मानता हूँ सौरी कहा ना मैंने आम रेली सौरी चलो सब मिलकर लंच करने चलते हैं इस ओके जो भी हो रहा है मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा तुम मुझे पहली बार मिले आनन जैसे नहीं लग रहे हो तुम्हें याद है मैं जब विजवाड़ा आई थी तो अपने अंकल के घर के अड्रस को लेकर कन्फियोज हुई थी तब फॉर्स टाइम मैंने तुम्हारे नंबर पर कॉल किया था पांच मिनट सिर्फ पांच मिनट में तुम मेरे पास पहुँच गए थे तुम मुझे मेरे अंकल के घर ड्रॉप करके चले गए उसके बाद से हम जब भी मिले जिस तरह तुमने अटेंशन दी, जितना मुझे प्यार दिया, मुझे जैसा रिस्पॉंस दिया मेरे लो रहने पर तुम कितने रेस्लेस होते थे मैं लेट करती थी तो तुम मेरे लिए कितना इगर ली वेट करते थे आनन वो सब कुछ क्यों बदल गया, उसके बाद मैं विजेवाणा आना चाहती थी तो तुम्हें मैच जाना था, मुझे मना किया और अब, आब मुझे रोट पर खाड़ा कर दिया वाई आनन, वाई रुको विजे, इसे तुम्हें भी सुनना चाहिए ये भी पहले तुम्हारे जैसा भीएव करता था, पहले इसने मुझे बहुत स्पेशल फील कर आया और बाद में सब कुछ बदल गया, तुम्हारे में और इसमें डिफरेंस क्या है तुम सारे के सारे लड़के, सब एक जैसे होते हो, क्या? पहले केर दिखाते हो, फिग्रांटिट लेते हो हमारे कन्फर्म करते ही तुम इतना क्यों बदल जाते हो? आनसमी आनन्द विजे बदल गया, और इसलिए मैं उससे दूर हो गय और अब तुम, तुम में भी वही चेंजिस देख रही हूँ कल शादी के बाद तुम और भी जादा बदल गए, तो मैं क्या करूँगी? शादी हो गई तो जैसे भी रह एकसेप्ट करना पड़ेगा, ना? एक बार शादी हो गई तो उसके बाद मैं कुछ नहीं बोल पाऊंगी, मैं अपनी मन की बाद भी नहीं कह पाऊंगी दू यू अंडरस्टांड? विजे जब वापस आया तो, आयव मुवड ओन कहा था दू यू थिंक आ शुद मूव ओन आनंद? विजे ने जब सौरी कहा तो, नीजम आसी ने एक बात कही थी इस टू लेट, अक्षरा इस टू लेट, आनंद? बोलो, आनंद, इस टिल लॉन्ट लेट, बोलो आखिर में मेरी खुशी किस के साथ होगी? ये डिसाइड करने का च्वाइस मेरा है, बोलो, आनंद आनंद, प्लीज बोलो, आनंद अक्षरा, तुम्ही सही हो, डिसिजन तुम्ही ही लेना है अब भी कुछ नहीं बिगड़ा तुम किस के साथ अपनी लाइफ बिताना चाहती हो? वो भी तुम्हारे हाथ में ही है हम दुनों की शादी से ज्यादा तुम्हारी खुशी ही इंपॉर्टन्ट है, अक्षरा अगर तुम्हें थोड़ा भी डाउट है तो हम यहीं रोक देते हैं वो भी एक शाम थी यह भी एक शाम है याद आती है जिसकी वो जिसकी तलाश में मैं घूमा शहर शहर याद आती है गुजारे हुए पल वो शाम वो शाम वो शाम फिर लगता है गाना इसी अच्छा नहीं लगा कुछ और गाता हूँ कल थी यही आज नहीं क्या फिर कभी मुलाकात हुई किसे होद मेरी सिचुएशन पर गा रहा है वा क्या है बादलाओ की अमना किरा बिजली गिर्ती है क्या है नहीं गडरती पर यहां पर गेर गई अ तो जल्दबासी कर रहा है अक्ष्रा नहीं मैंने ठेक ही किया आके तेरा प्रॉब्लेम क्या है तु आदि की आiring maasi कुछ सोचने के लिए थोड़ा टाइम तो चाहिए ना अगर एक बार साथ फेरे ले लिए तो फिर अपने कदम पीछे नहीं ले पाऊंगी शादी के बाद उनके घर में टीवी, फ्रिज, कबड जैसा कोई फरनिचर बन के तो नहीं रहना चाहिए ना वैसे भी लाइफ पार्टन से लेक करने के लिए मैं थोड़ा टाइम ले रही हूं तो गलत कर रही हूं क्या तो यह वह था पापा अगर बारिश के कारण मैच डिले होता है तो हम वेट नहीं करेंगे क्या क्यों नहीं करेंगे मैं वहाँ पहुचने में थोड़ा सा क्या लेट हो गया इतनी सी बात के लिए मैं बदल गया पहले जैसा नहीं रहा अब उसे सोचने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए बोली फिर भी गेम बीच में छोड़कर जाना चीटिंग होती है ना पापा तो उनको समझता क्या है लड़किया है ना उनको हैंडल करना हो तो मैंने प्यार किया मूवी में जितना सलमान को पेशन्स था उतना तुझे होना चाहिए तब प्यार में पड़ेगी अल्रेडी मेरे प्यार मेथी पर अब क्या करूँ अब अगर जमीन खोदने के बाद भी अगर पानी नहीं निकला तो क्या करना चाहिए दूसरी जमीन पर खुदाई करनी चाहिए सुनो, तुम लगों की प्यार में यही प्राब्लम है तुम लोग ठीक से जजमीन नहीं करते हो हर बॉल पर सिक्स मारना चाहते हो कुछ छोड़ देना चाहिए कुछ डिफेंड करना चाहिए वरना आउट हो जाओगे बेटा इन लड़कियों के साथ आराम से सिंगल लेते हुए लेते हुए करक्ट टाइम आने पर सिक्स मारना चाहिए और देखो गेम को बीच में नहीं चोड़ना चाहिए समझ रहा है ना मेरी बात समझ गया पापा तेरे समझने को नहीं अक्षरा को समझना चाहिए क्यों मेरा दोस्त कहा चला गया ये गिलास वहां कैसे पहुचा? मैंने छोटा सा सित मार लिया चेर्स तेजो पूरी रात में सो नहीं पाई सोने देना तेजो यार गुछा आरे सोने देना तेजो तो कब आई यहा असे? मैं तो एक्सपेक्टी नहीं कर रहे थी मेरे बिना तो शादी कैसे कर लिती? आजा बैट जा और पता राहूल भी आया क्या? यार राहूल के बाद साइड में राख तू बताना यार तुझे रात में नीन नहीं आई? कल रात आनन्द हाँ आया था क्या? रूम में नहीं सपने में वैसे तू ऐसी कैसी हो गई? लड़की जैसी लगी नी रही? जैसे किसी चीडिया के तबेत खराब हो दुलहन बन रही है, खुश रहना चाहिए शादी के बाद ऐसी पड़ी रही तो घर से बाहर निकाल देंगे चला हम बाद में गप्पे मारेंगे अभी जाके रेड़ी हो जा वैसे अंकल, आपको पौदे इतनी क्यों पसंद है? क्योंकि हम उन्हें बस मुठी बर पानी देते हैं और वो हमें जिन्दा रखते हैं कुछ समय पहले तक इंसान पेड़ की च्षाओं में रता था लेट्स प्लांट ट्रीज, लेट्स सिफ ट्रीज बोलने से कुछ नहीं होता है येस अंकल हमें इंप्लिमेंट भी करना चाहिए सही कहा अंकल, इस बात से अंजान बहुत सारे लोग घर में कुट्टा पाल रहे हैं पेड़ पौदे नहीं, इसलिए अपनी मा से हमेशा कहता हूँ पौधों को घर के सदस जैसा देखना चाहिए मा ये क्या, आनन्द से काम करा रहे हो अब तुमसे तो नहीं करवा सकता है ये क्या है कांदा पौः मतलब मैं यहां पौधो को खाना किला आ रहा हूँ तु मुझे नहीं किला सकती आपके लिए अंदर रखे हैं बेटा ये खा ले आंटी, आपी खिला दो न वाओवववववववववववववव आपके जैसा तो आपका पोह भी सूपर है यह लो आनन्द, आसा सुर्कों मस्द मस्का लगा रहे हो ना, अब तक कववा चिल ला रहा था तो मुझे लगा घर में महमान आएगा, वो तुम थी क्या, यह ले लव, तू खिला, मैं कॉफी ले के आती हूँ, कमान, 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 बहुत टेस्टी है, यह ले ले ले, यह ले आनन्द, हाँ, तुम यहां क्यों आ गए, मतलब तुम मेरे घर क्यों आ गए, साडिया लेनी है, बैंगल्स लेनी है, तुम्हारे लिए, मज़ा कर रही हो, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, तुम्हारे तुम तो बड़ी confusion party हो ना, इसलिए selection में help करने के लिए मैं खुद आ गया आनन, मुझे decide करने के लिए time चाहिए मैंने कहा था ना ओके, ओके, इसी बात को अंकल अंटी से बोल दो तुम पागल हो क्या ओके, मैं खुद ही बोल दूँगा, अंकल, अंक जगड़े हो जाएंगे क्यों होंगे, जैसे मुझे convince के वैसे उन्हें भी कर दो एई, देखा न, तुम उनसे नहीं बोल पा रहे हो, यानि मुझे से कितना प्यार करती हो, समझ आया तुमारा mind no-no बोल रहा है, तुमारा heart hold on बोल रहा है ब्रेइन हमेशा confused होता है अक्षरा, तुम अपने heart से सोचो, तब तक मैं दूला बनकर अपनी life enjoy करता रहूंगा confusion तुमारी है, मेरी clarity मेरी है मुझे तो तुमसे ही शादी करनी है, बाकी तुमारी मर्जी यह क्या, तु अभी तक ready नहीं हुई, आनन्द आ गया है, वो आ गया तो, उसके लिए अब ready होके बैठना पड़ेगा कैसे बाते कर रही है, वो तो तुझे बाहर घुमाने ले जाने के लिए आया है ना मासी, वो क्यों आया पता भी है आपको, आप सबको इंप्रेस करने के लिए आया है बुद्धु कहेंगी, वो अपनी मर्जी से नहीं आया, तेरी मा के बुलाने से आया है अपनी इमेजिनेशन से बाहरा, और जाकर पहले तैयार हो जा ए, मैं बोर हो रही हूँ, कुछ बात करो बाहर चले क्या, ए, तुम भी न, जैसे न्यूस वाले एक ही टॉपिक को सौ पर बताते हैं, वैसे बूल रहे हो, इस टॉपिक को तुम कब छोड़ोगे ओके, ओके, हम दोनों मिलकर एक छोड़ा से गेम खेले क्या, क्या गेम, हमारी शादी के बाद, अरे, ये भी वही टॉपिक है, हे, हे, खूल, बोला ना गेम है, रिलाक्स, चिल, हमारी शादी हो गई है, सपोज, सोहाक रात भी हो गई, सपोज, हमारा एक लड़का भी हैदराबाद में ही करते हैं, नो प्रॉब्लम, उसके करियर के मामले में तो कोई कॉम्प्रमाइज नहीं होगा, और उसे मस्त सौफ़वेर इंजिनेर बनाएंगे, तुम्हें उसे अमेरिका भेजना है क्या, तो डॉक्टर बनाते हैं, इंसानों की जान निकालने के लिए, तो फिर सिंगर, सिंगर चलेगा न, आयायायायायायाया, ओ नो नो फिर वो तुम्हारी तरह हो जाएगी, ओ मैन, ठीक है, तुम्हीं डिसाइड कर लो, लड़कियों को इंडिपेंडेंडेंट रहना चाहिए, लोगों के बीच रिस्पेक्ट होनी चाहिए, आईएस, अची है, वो उसे कैसे पता होगा, क्या सही है, क्या गलत है, पैरेंट्स होने के नाते हमें देखना चाहिए, मैने सही कहा न, माते, सही कहा एकदम तुमने, तुम भी अपनी शादी का डिसिजिन, अपने पैरेंट्स पर छोड़ दो न, तुम भी तो बच्ची हो, ए, तु तुम तो गेम खेल रहे थे न, अब ये क्या है, चलो टॉपिक बदलो, अरे, वैसे तुम कब लॉट रहे हो विजवाडा, मैं क्यो जाओं विजवाडा, कल बहुत स्पेशल दे है न, तुम्हें याद है, कैसे बूल सकता हूं, तुम भी तो आ रही हो न, वो कहां, उस दि इतनी होपस बढ़ा के बैठे हो, अगर मैं तुम्हें नो बोल कर दूर चली गई तो, तब क्या करोगे, क्या करूँ, दूसरी शादी कर लूँगा, हमारे फार्म हास पर उसे ले जाओंगा, अटलीस नेक्स्ट येर, टेंशन मतलो, मजाग था, तुम मना करो कि तो बहुत दुख होगा, फिर तुम्हेरी आदों से बाहर आने के लिए ट्राइ करूँगा, उसके बाद मेरी दूसरी लाइफ, दूसरी वाइफ, एडजिस्ट हो जाएंगे, एक बात जरूर बोल सकता हूँ, तुम मेरी लाइफ में नहीं आई तो, तुम्हारी याद आई की अक्षर काई हो जुम्हारी फिर दुम्हेरी लाइफ, एक अई पाहर जाएंगे, तुम्हारी वाइफ, जग यथ ए खता हुखर्श। कि भiquष कि पुष कि में फिर कि यो त iemand पुल तो पूल को पुल है है हापी बर्थ दे तुम्हें याद था हूं है थांक्स यह वेलकम तुम जानते हो यह क्यों नहीं बताया है अच्छी सिर्फ बताई नहीं एक्सप्रेस भी की जाती है अच्छा है पर इसे अक्सप्ट नहीं कर सकती क्यों तुम जानते हो ना मैं किसी भी चीज के लिए शौर नहीं हूँ एफ और आनन मैं इसे अक्सप्ट नहीं कर सकती तुम वापस ले लो क्या हुआ मैंने कहा था ना बेसिकली इस आनन्द में कुछ मैजिकल बात है जिसमें से कोई भी एसकेप नहीं कर सकता तुम एफ और आनन्द में इतनी इन्वाल्व हो गई हो के एफ और अक्षरा भी याद नहीं क्या तुम्हें हापी बहत्ते जो मैंने देखा था सपना वो तु है मागों अब कुछ वे ना ज्याना राहे इतनी है के चुनना है मुश्किल मन्जिर का रस्ता जानू ना दर मत पगली तू संग मेरे अपने कदम तो बढ़ा गर पग तेरे डोले डग मग तेजी को समा लोगा देर लगता है जो संग तेरे कदम बढ़ा रहे हैं बोन इंदा बाक शुरू हो गया है यानि उस बाक में बोन रहेगा उस बोन को अपने नाम करने के लिए कानपूर से करीना और सूरत से सिधाकर दोनों लगे हुए हैं कौन उस बोन को अपने नाम करेगा ये पैंट खिसक गई तेरी पैंट को समझ गई लेकिन बोन मिस हो गया अब दूसरे दावेदार दुश्मनों को ढूंकर खत्म करने वाले हिम्मत वाले ताकतवर शूर भीर हमारे घर का राजकुमार आननद अब इनके साथ टक कर देने के लिए हंस की राणी अरुंधती की बहना देव सेना का दूसरा नाम हमारे घर की होने वाली बहुर राजकुमारी अक्षरा औरे यही तो तेरे खेलने कूदने के दिन है जा ना पेटा खेल के आ अपना ही है हमारा है चलो जा ना खेलो अक्षरा बोन इन दा बोक्स राउंड टू शुरूर अना इस राउंड को तुमें ही जीतना है कमोन अनंग बोन अपना ही है अरे अक्षरा अक्षरा तुम हार ना माज कमोन फुल कॉंसेंट्रेशन के साथ खेलना वर ना हार जाओगे इंपॉसिबल मेरे मैजिक के बारे में पता है ना विजयवड़ा का लड़का है तुम ऐसे क्या देख रहे हो उमारी आखे इन आखों में नशा है इन आखों को कोई भी देखकर इन में दूब जाएगा तुम एंद्र धनुष हो यू ब्रिंग कालर टु एफ्रिबडी स्लाइफ और ये क्या है वीडियो दिखाई दे रहा है और यो गायव है करो ममी तुम एक डिक्शनरी हो लाइफ में मीनिंग भर देती हो अच्छा तुम एक अलाम क्लॉक हो सोते हुए दिल को उठा देती हो अच्छा ये सब सच है सच बोलो तुम एक समुंदर की लहर हो जैसे ही नजदीक आती हो तूर चली जाती हो तुम किसे हुए टेप प्रॉमिस तुम हार गए हो क्या मतलब तुम्हारे हाथ में मेरी ड्रेस है बोन तो मेरे हाथ में है कि अधिया कि लड़कों ना बाजी मारती है और लड़के हार गए देखा आपने वाणा के राजकुमार के कपड़ उतर गए बेचारा मामी यमी मेरा बच्चा पाप आपको अभी देता हूं मीठा खिला के मारे का क्या क्या क्यूटी पाई सिर्फ यह दे रहा है और दे न उससे बस क्यूंइ इससे खिला ना लेकिन दादी इस तरह सबके साङ क्या आज मीठा नहीं खिलाएका तो सुहागरात की रात को लेख बोल रही थी तो जैसे को ऐसा आपकुला देंगे तो मंगल्वार का मो continuous यह मैं जो आप्छा खिलाने के लिए कि खिलाते ना अरभ चलो कहा पापा बताता हूँ रुको जल्दी भी क्या है हाई सर्फ वेल्कम तो गोल्ड फेच्च तेट इस जो फ्लेंक यू इधर आओ बीटा यह है बैलकनी अच्छी है नहीं यह है किचिन यह है बेड्रूम अच्छा लगा हां बहुत अच्छा है यह क्या है आनन तीसरा बेड्रूम उस तरफ आएगा मा और दो कार की प्रेश्च यह सब क्या है मा यह तु रोक बेटी अक्षरा यह तुम्हारा घर है तुम इसे बद्धे गिर्फ समझ लो शादी का तोफा समझ लो तुम्हारी मर्जी यह लो बेटा इसी लिए ऐसी तयारी की होगी मम्मे यह लो से ले लो बेटी लो अक्षरा अक्षरा अपने हाथों की छाप लगा दो हमारे घर की लक्षमी घर आई है इस घर को भी तो पता होना चाहिए जन्नत की खुशियां मलाया तिरे दर्पे सोचे तू फिर भी क्या जाने जन्मु जन्म की सारे खुशियां तहद तु लादू मैं दिल को तसल्ली जो भी दे दे सब कर जाओ मैं क्या सोच रही अक्षरा उस विजय ने कॉल किया एक बार नहीं सौ बार कॉल किया वैसे यहां क्या चल रहा है मुझे मासी ने सब बता दिया इंगेजमेंट हुए लड़की से उसे क्या बात करनी है देख तू उससे जरा दूरी रहे वो दुबारा तुझे फसाना चाहता है ए मैं तुझे से बात करीओ और तू अंदर जा रही है तेरे कन्फूजन से यहां फ्यूज उड़ रहे है आनन ने सिर्फ एक बार गलती की और तू उसे इतना बड़ा पनिशमेंट दे रही है एक महिने से तुने उसे इतना परिशान करके रखाय फिर भी वो लड़का हसते हुए तेरे आगे पीछे घूम रहा है तुझे कितना प्यार करता है वो वो मलहम जैसा लड़का है तो क्यों उसका सर्दत बनी हुई है मैंने अपने पैस्वेंट से शादी नहीं की जिससे शादी की वही मेरा पैस्वेंट बना मेरी बात समझ रही है ना तू उस विजे से बात कर कोई बात नहीं पर जो मैंने कहा उसके बारे में सोचना जरूर बाकी तेरी मर्जी विजे तुमने कॉल किया था क्या या तुम दिन पर कहां थी वो विजे अक्चली एनिवे मैं लंडन जा रहा हूँ फिर नेक्स मन्त लोटूँगा एक बात पूछू अक्षरा क्या डिसाइड किया तुम में बस एक बार हां बोल दो I will I'll come back to you विजे अपना डिसीजिए मेरी वजह से मत बदलना अक्षरा वैसे भी मैं तो जाही रहा हूँ तुम आराम से डिसाइड कर लो तुम जाहे जो डिसीजिएड हो I'll still keep loving you One thing, अक्षरा अगर शादी के लिए राय बदलती हो तो I'm just a call away मैं इंतिजार करूँगा तुमारा एरपोर्ट पर In case you can't make it तुमसे वैसे ही प्यार करता रहूँगा Till I die Be happy Bye अरे नहीं, अक्षरा ने अभी तक सिलक्ट नहीं क्या सिलक्ट करती तुम्हें भीजवा दूँगी Okay, thank you Akshara क्या डिसाइड किया तुने Akshara क्या डिसाइड किया तुने वही डिसाइड नहीं कर पा रही हूँ कबसे यही सोच रही हूँ तो जल्दी डिसाइड कर ले ना उसे लेस और इंब्रोइडरी डिजाइन करने के लिए टाइम लग जाएगा ना मासी, साडियों के बारे में नहीं, अपनी लाइफ के बारे में सोच रही हूँ जादा चीलने से फैंसल भी खत्म हो जाती है, Akshara तो बहुत जादा सोच रही है ऐसी अगर सोचती रहेगी ना तो मेरी तरह सिंगल रह जाएगी तुभी उसमें गलत क्या है? लड़की हूँ तो कमपलसर या शादी करना मैंने आपको तो कभी भी दुखी होते नहीं देखा मैं आपकी तरह नहीं रह सकती तो तेरी मा ने शादी नहीं की है क्या? उन्हें कभी दुखी होते हुए देखा है? वसे मैं हैपी हूँ यानि ये तुझे कैसे पता? मैं हमेशा हस्ती रहती हूँ इसका मतलब ये नहीं कि मैं दुखी नहीं हूँ पती के रहने से भारोसा मिलता है और बच्चों से मिलते है खुशी I think that is life I missed it Please You don't miss it आनन के ममी का फोन आ रहा है आंसर कर पर क्या टेंशन है? बात तो कर हलो हलो अक्षरा बिजी हो क्या बेटा डिस्टब तो नहीं किया अरे नहीं आँटी बोलिये कुछ नहीं अक्षरा शादी नजदीक आ रही है न अभी तक मंगल सूत्र नहीं खरीदा हमने कल हैदराबाद जा रहे है वहीं से मंगल सूत्र ले लेंगे तुम भी हमारे साथ चलती हलो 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 कट कया क्या हलो नहीं आँटी सुनाई दे रहा है मुझे अच्छा बेटा कल मंगल सूत्र खरीदने के लिए हैदराबाद जा रहे है मंगल सूत्र अपनी पसंद का ले लो ठीक है न बेटा अक्षरा ओके बेटा ओके ओके अक्षरा तो फोन रखूं क्या हुआ मंगल सूत्र खरीदने के लिए आ रहे हैं मंगल सूत्र खरीदना तो कितनी बड़ी बात होती है न यह लोग सब कुछ अपने ही हिसाब से करे जा रहे हैं मैं ही अक्षरा तूने ही जाएगी बोल दे रोज रोज दुखी होने से अच्छा है एक बार बिना डरे सब को दुखी करते अटलिस्स यूवल भी हैपी यह कैसा है कुछ और ट्राइ करो यह पर्स क्लास है मुझे वो दिखाना थेंक्यू वाव बहुत सारे डिजाइन्स है इन में से कोई ट्राइ करो अच्छा लगे तो सिलेक्ट कर लेना आपको कौन सा पसंद आया आंटी सारे डिजाइन्स अच्छे है तुमें ही डिसाइड करना होगा आंटी मुझे इन सब के बारे में कुछ भी नहीं पता सिर्फ तुमें ही नहीं मिटा आजकल की किसी भी लड़की को इनके बारे में नहीं पता जब इसकी कीमत समझ जाओगी तो इसे गले में नहीं अपने दिल में रखोगी आंटी यहाँ आईए यह नेकलिस देखिया है हाँ बस आई तुम सिलेक कर लेना यह कैसा आंटी बहुत सुन्दर है यह तो में आए दिल थोड़ा भारी हो गया होगा न मंगल सुत्र का पावर ही ऐसा है formula of goodness बहुत थैंक्स एक्षरा मज़े लगा तुम नहीं आओगी घलत साबितों कर अच्छा लगा I'm so happy मैंने अभी तक decision नहीं लिया है आनन तो आई क्यों हूँ मैं आंती को मना नहीं कर पाई आनन अक्षरा तुम क्या कर रही हो जानती भी हो तुम शादी नहीं करना चाहती फिर भी मंगल सूतर चुन रही योक्षरा बहुत बड़ी गलती कर रही हो अक्षरा इनगेजमेंट कर लेते हैं और मंगल सुतर भी खरिदे लेते हैं शादी के कार देदेने के बाद पापा मुझे ये लड़का पसंद नहीं दूसरे लड़का पसंदे बोलके पलर जाते हैं अरे रे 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 ये लड़किया है या जंगल के बंदरिया एक पेड़ पसंद नहीं आया तो दूसरे पर छलांग मरती है अगर लड़की को लड़का अच्छा नी लगा तो कोई क्या कर सकता है? कोई कुछ नहीं कर सकता देखो, मुझसे तो ऐसी बाते करो ही मत तुम लोग ऐसी बाते करते हो, तभी वो ऐसी बन गई रात पर घुनते हुगे, उससे समझ नहीं आया भैसाब आपको कैसे पता चला कैसे पता चलेगा हां लड़के वाला ने फोन किया तो पता चला शरम के मारे मेरे नजरे जुग गई भावी बोलती भी क्या सादी से शादी से एक गंड पहले मुझे बोलती है ये शादी पसंद नहीं ऐसी बात चाहने से पहले किसी के आगे पीछे में भूल जाद है कि अ들े से पालने सिसी कि प्यार कीक rather अब जछी से उसके बड़ के उसके इस ही चादरों जा कंछ जो हां ही far तैंक यू अब क्या है ले ली न एक बार अक्षरा को बुला के बात कर लेते हैं किस बारे में अरे वही जी बाहर जो बाते हो रही थी उन्हें सुनकर मुझे बहुत टर्ड लग रहा है आपको विजय और अक्षरा के बारे में पता है न वो दुनों फिर से साथ में काम कर रहे हैं, आजकल खुज भी हो सकता है जी, एक बार उसे बुला कर पूछ लीजे ना, हमने जो फ्रीडम दी है ना, हमारे पूछने पर बताने के लिए नहीं, अगर कोई बात हुई है तो हमारे बिना पूछे ही, वो आकर हमें बताएगी इसलिए, समझ गई? ऐसी बात नहीं है जी, शादी बहुत बड़ी चीज है ना, शायद इसलिए हमसे बात करने से डर रही हो, मैंने उसके चेहरे पे अजीब सी बेचानी देखी है, मेरा तो दिल बैठा जा रहा है वो मेरी बेटी है, अगर कुछ बात होती तो वो आकर हमें जरूर बताती, वैसे भी हमारी अक्षरा हमारा सर जुखने नहीं देगी, मुझे अपनी बेटी पर पूरा भरोसा है अब तक तुम लोग बांधी रहे हो, शादी के लिए अब ज्यादा समय नहीं है, इसे पूरा करना है, ये पूरा बॉर्डर अरे आनन्द, तुम यहां अकेले क्यों खड़े हो? कुछ नहीं पापा देख, मैं जो पूछ रहा हूँ, साथ सक बताना, सिक्सर मारा है नहीं? मारा की नहीं? मैंने तो शॉट खेल लिया पापा, बॉल तो हवा में है, बांडर के बाहर गिरा तो सिक्स, अंदर गिरा तो कैच्छ सिक्स मारा तो है पी, कैच मारा तो बीपी बीपी, बीपी, बी पॉजटिव पापा ए तुधोने के जैसा कूल कैसे हो सकता है अगर मैं जीतना है तो वैसे ही रहना होगा ना यह तो प्रेशा कोगर के जैसा है अंदर उबल रहोगा और बहार सीटी बजा रहा है पक्या रहा है आई नमस्का नमस्ते जी नमस्ते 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 और आई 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 अए आने में वह बने तकलीफ तो नहीं हुई यह देखो ना यह देखो इतनी सारे जेबर देखके न मुझे तो मेरी शादी की याद आ रही है साडियों में कुछ ज्यादा इंट्रेस्ट है आपका गुद मॉर्निंग आंटी अंकल और आंटी तयारिया क्यासी है बहुत सुन्दर है पूरा घर मंडब जैसा सुन्दर लग रहा है वैसे आनंद यह मेरा भाई दामोदर विजयवाड़ा में रहता है दामोदर जी आप ही है ना अक्षरा आपकी बारे में बहुत बात करती है अनन्द तुम्हारे बारे में भी बहुत सुना है गाने शायरी और कविता बहुत अच्छी लिखते हैं तो क्या हमें कुछ सुनने को मिलेगा अरे नहीं नहीं मैं शायरी के मूड में नहीं हो अंकल मेरा कॉंसेंट्रेशन तो अक्षरा पर है अनन्द अब तुम हमारे बीच चाही गए हो तो एक कविता सुना दो ओके इस बार इस ताइम फॉर चेंज कविता आप सब लोग सुनाइंगे कमान लेट्स डू इसमें आप सब का नाम है इसमें जिसका नाम आएगा उसे कविता बोलनी पड़ेगी टॉपिक मैं दूँंगा आप लड़की सुई जैसे मर्द है दागी जैसा बीना धागे के सुई क्या करेगी जगह जगह चुकती रहेगी इसके ज़िवन भार चुकती रहेगी लेकिन सुई दागह तो शर्ट का बटन लगाया जा सकता है ताड़ी का ब्लाउस सिल सकता है पती जाधा बोले तो उसका मूह भी सिल सकता है पति और पतनी पती और पतनी पतनी उसे पती का बैक बून बन कर रहना चाहिए पतनी खर की लक्षमी होती है उसे नौकरानी की तरह नहीं देखना चाहिए पती वाटस अप में फालतू जोक्स फारवड करने वाला नहीं होना चाहिए बल्कि पत्नी को हाउ आर्यू डार्लिंग कहकर अपनी फीलिंग शेर करने वाला होना चाहिए पत्तनी को काफी में शुगर की तरह होना चाहिए बाडी में शुगर की तरह नहीं होना चाहिए आंटी आप मिता लिए नेर्जा आपका टॉपिक छाता जगडा बारिश में छाता चाहिए समुंदर में नाव चाहिए प्यार में जगड़े ज़रूरी है उसे समझने के लिए अच्छा सा दिल चाहिए समझ नहीं पाए तो लाइफ बेकार है अक्षरा दारू सोडा अनन लचू माचा अक्षरा शर्माओ मत यार हम दोनों अलग लग तो नहीं है न तुम्हारे बदले में मैं बोल दूं क्या क्याना है हाँ हाँ बोलो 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 दारू सोडा दारू अगर ग्लास में जाये तो साइलेंट हो जाती है अगर सोडा पड़ जाये तो वाइलेंट हो जाएगी हम हमेशा दारू सोडे के बारे में ही बात करते हैं पर उनको मिलाने वाले ग्लास को कोई नहीं पूछता बलास जैसे दारू और सोडे को मिलाता है वैसे ही शादी एक लड़के और लड़की को मिलाती है शादी का मतलब जिसके साथ जी सकते हैं उसके साथ करना नहीं जिसके बिना हम जी नहीं सकते हैं उसे शादी कहते हैं हजारों आशाएं, कई पसंद, लाखों सोच, करोडों खुआईशों से होती है, वेडिंग, जैसे हमारी हापी वेडिंग आनन, बस दो दिन बचे हैं, फिर तेरी शादी हो जाएगी जानता हूँ मा तुमसे एक बात कहूँ बेटा, शादी होते ही, तुम घर छोड़कर तुरंत मत चले जाना बेटा क्योंकि हमें अक्षरा की आदत हो चुकी है, अब शादी के बाद उससे अलग होने का मान ही नहीं हो रहा हमेशा से चाहती थी कि मेरी एक बेटी हो, और अब अक्षरा के आने से वो कमी पूरी हो गए मा क्यों मा, अक्षरा को लेकर इतना इमोशनल मत हो, वो हर दिन एक जैसी नहीं रहती ए, ये क्या बोल रहा है हाँ, अक्षरा बहुत अच्छी लड़की है, वो मुझे बेहत पसंद है जैसे तू मेरे लिए है, वैसे अक्षरा भी है, जैसे तेरे बिना दिल नहीं लगता, वैसे अक्षरा के बिना भी नहीं लगता शादी के बाद उसे अपने घरवालों को छोड़कर आना पड़ेगा, ये सोचकर मुझे चिंता हो रही है तुम कितनी अच्छी है, ये तुम्हे भी नहीं पता, मा मजे आप जैसी मा और उसे आप जैसी सास मिलना, बहुत मुश्किल है, मा अरे, अक्षरा जैसी बहु पाकर कोई भी सास ऐसा ही कहेगी मेरे बेटे का जिन्दी की भर साथ देने वारी लड़की को इतना प्यार करना तो बनता है न भगवान के दिया से सब कुछ ठीक चल रहा है, अब शादी की सारी रसमें बिना किसी रुकावट के हो जाएं, तो अच्छा होगा मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, परस्नल है इन्हें सब पता है, इनके सामने बोल सकते हो ग्रेट सुबोलो मैं क्या बोलूँ मुझे जबाब चाहिए, क्या डिसाइट किया है और दो दिन में हमारी शादी है अरे, यहां चल क्या रहा है महंदी लगा रहे है, यो साडिया ले रहे है, यो मंगल सूत्र खरीद रही है तुम विजे वड़ा क्यों आई फिर, आई यू आउट ओफियर माइड तुम्हें इस शादी नहीं करनी न, राइट तुमने अलरड़ी डिसाइट कर लिया है न, आनन क्या आनन, तुम क्या कर रहे है तुम्हें अंदाजा नहीं है न हमारे दोनों की फैमिलीज इस शादी को लेकर कितना खुश है यह देख रही हो न देखो, शादी का मतलब शॉपिंग करना, वेडिंग हॉल बुक करना नहीं है दो फैमिलीज के बीच के इमोशन्स है अगर उन्हें पता लगा कि तुम तयार नहीं हो, जानती हो उन सब का क्या होगा एक निट रुको, यह हमारी लाइफ है, हमारे पेरेंस की लाइफ नहीं है हमारी प्रॉब्लम्स को हमें ही सॉल्फ करना होगा अपकोस, तुम्हें यह शादी नहीं करनी तो साफ ना बोल दो बीच में यह हाइडन सी किसलिए, समझ रही हो या नहीं देखो कैसे चिला रहे हो, अबसे पहले तुम कभी ऐसे नहीं थे रियल परस्नालिटी अब बहार आ रही है आई नो, इंसान सिचुएशन के हिसाब से बदलता है एक बार हम किसी से प्यार करते हैं किसी सिचुएशन में हम उनके लिए जीना चाहते हैं तो किसी सिचुएशन में मरना चाहते हैं वी कीप चेंजिंग वैसे भी इंसान क्या सॉल्ट या शुगर है जो हमेशा एक ही टेस्ट कर रहता है अगर तुम ये नहीं समझी तो ये तुम्हारी गलती है गलती तुम्हारी मेरे पेरेंट सफर करें ये नहीं चलेगा अक्षरा देखो कल जब हमारी शादी हो रही होगी मुझे शादी पसंद नहीं मैंने डिसाइड ही नहीं किया यही करोगी न आनन एक बार मेरी पोजिशन में आखर तो सोचो एक लड़की अपने घरवालों को छोड़कर पराय घर में कैसे रह सकती है सोच कर देखो चुप करो इस पूरे दुनिया में क्या तुम अकेली शादी कर रही हो बोलो क्या लगता है तुम्हें हम लड़कों को कोई टेंशन्स नहीं होते बस लड़कियों कोई टेंशन्स होते हैं एक बार हमारी पुजिशन में आकर सोचना शादी होने के बाद तुम्हारी रिस्पॉंसिबिलिटी मेरी है अगर तुम्हें कुछ हो गया तुम्हारे पेरेंस को मैं आंसरेबल हूँ पूरी सोसाइटी क्वेस्चन उठाएगी हम पर हमें क्या पता कैसी लड़की हमारे घर आने वाली है हमारी फैमिली के साथ अरजस्ट होगी या नहीं हम जैसी रहेगी के नहीं अच्छी होगी है बुरी या तुम्हारे जैसी पागल होगी ऐसे लाखो सवालों में करोडों टेंशन में एक बार सोच कर देखो अक्षरा अभी जैसे तुम बहेव कर रही हो मैं भी वैसा ही करता तो बोलो क्या करती क्या करती तुम तुम बस अपने बारे में सोच रही हो एक बार मेरे बारे में आखे बंद करके सोचो तब तुम्हे समझाएगा इस दिल में कितना दर्द हो रहा ठीक है एक्स、 तुम्हारे पेरन्स से मैं बात करूं मैं तुम्हे शादी नहीं करणीram अरे क्या ढरा आरेची है क्या या प्रेशराइस कर रहेँ मुझे प्रेशराइस नहीं कर रहा ह। यो बैवइंग्स लेका फूल मैं बता रहा ह। हर गेम के कुछ रूल्स होते हैं अक्षरा हमारी गेम के हम दोनों पार्टनर्स हैं अगर ये खेल खेलना ही है तो दोनों खेलेंगे and if you don't want to play this game you can leave leave right now कि अग्यों कि अग्यों कि अग्यों कि इसाइद तो करें लिया तुमने कि तुम अपने पेरंट्स से बात कर लो कि मैं अपने पेरंट्स को बता दूंगा कि कि यह शादी नहीं होगी अक्षरा इसकी गलती के लिए मैं माफी मांगता हूँ अरे नहीं नहीं अंकल आप क्यों सौरे बोल रहे हूं आप की इसमें कोई गलती है आप सोरी मत बोलिए हमारी गलती नहीं होगी पर हमारे बेटी ने गलती की है ना नहीं आंटी एक्चलि उसकी गलती भी नहीं है उसने कहा था नहीं करते शादी यहीं रोक देते हैं गलती मेरी भी है उसके मना करने के बाद भी मैं थोड़ा ओवर कॉन्फिरेंट हो गया कि जो भी हो मैं उसे अपना बना लूँगा सब कुछ सेट हो जाएगा लेकिन जैसा मैंने सोचा वैसा हुआ नहीं सुनिये जी आप कुछ बोलते क्यों नहीं अब मैं किस मुसे बोलू जब अपने लोग जिंदगी से दूर हो जाते हैं तो उस फिलिंग को आखिर कितने लोग है जो समझ पाते हैं इस अकेले के अलावा आप ये क्या बोल रहे हैं सब उसकी मर्दी है सब उसी के हिसाब से होगा और हम क्यों मेरे घर के लोग मेरे समाज के लोग क्या समझेंगे ये मेरे लिए इंपोर्टेंट नहीं है मेरी बेटी क्या चाहती है वो मेरे लिए इंपोर्टेंट है आनंद उसने जो फैसला किया है वो गलत है या सही मुझे नहीं पता पर मैं उसे अकेला नहीं छोड़ सकता वो अपने लिए चाहे जो भी फैसला ले वो फैसला मेरे लिए आखरी होगा अगर वो गलत भी है तो भी मैं उसे ही सपोर्ट करूँगा पर तुम्हारी तरफ से मैं एक रिस्पॉंसिबिलिटी लेता हूँ बेटा तुम्हारे घर आकर तुम्हारे घरवालों से माफी मांग लूँगा नहीं अंकल आप मेरे घर मताना मैं अपने पेरेंट्स को कन्विंस कर लूँगा उन्हें जो बताना चाहिए मैं खुद बता दूँगा आप जल्दी यहां से हाइदरबाद चले जाए अंकल प्लीज क्योंकि यह बात पता चलने के बाद कोई भी आप पर उंगली नहीं उठाना चाहिए अंकल ऐसा हुआ तो बहुत बुरा लगेगा बहुत दुख होगा आप सभी बहुत अच्छे अंकल प्लीज चले जाए अंकल प्लीज अंकल प्लीज आप बड़े हैं क्या आपको पता है फ्यूचर में हमारी एक लड़की फ्यूचर में अगर मुझे बेटी पैदा हुई और वो भी ऐसा ही डिसेजन लिती यकीन माने अंकल मैं उसे ही सपोर्ट करता आपने सही कह शादी से ज्यादा जिन्दगी इंपोर्टन्ट है पर एक रिक्वेस्ट है अंकल मेरे यहां से जाने के बाद अक्षरा को कुछ मित कहना प्लीज अंकल हमें हैदराबाद के लिए निकलना होगा क्षरा के प्लीज निकलना होगा प्लीज अंकल प्लीज प्लीज तर्वेस्ट है मैं रक्षरा एक मिनिट आनन अक्षरा तुम क्यों आई हो एक मिनिट में बात कर सकती हूँ क्या मेरी बात मानो यहां से चली जाओ बस एक मिनिट आनन आपसे आनन ने बता ही दिया होगा कि यह शादी नहीं हो रही है हमारे हैदरबाद निकलने से पहले आप सभी से बात करनी थी मुझे मुझे ठीक से याद नहीं है हमारी इंगेजमेंट की बात से मैंने जिस आनन से प्यार किया लगा यह वो नहीं है ऐसा लगा वो बिल्कुल बदल गया है मुझे एक स्रेज़ पर बहुत डर लगने लगा कल शादी के बाद ही और जादा बदल गया तो मेरा क्या होगा मैं सोचने लगी इसी लिए इस शादी से विड्रॉ करना चाहती थी हर लिते हो गए क्योंकि लाइफ में जब हम कुछ बुरा एक्सपीरेंस करते हैं तो उसके बाद बहुत ज्यादा समहल कर रहने लगते हैं उसी टाइम हमारा कन्फूजन शुरू हो जाता है और कन्फूजन के वज़े से इंसेक्योरिटी होती है मेरे साथ भी वही हुआ दादी आपको पता है आपका पोता एक होपलिस फेलो है अपने आपको बहुत बड़ा हीरो समझता है वो गलती के बाद लोगों को माफ करने की बात करता है दूसरे लोग गलती करके बड़े अराम से वेट करते रहते हैं कूल रहते हैं, काम रहते हैं वो लोग मुझ जैसी indecisive confusion वाली लड़की को भी chance दिया इसने बहुत patience के साथ wait किया उस वक्त मैंने क्या किया पता है दादी मैं इसकी सर्फ गलतियों के बारे में ही सोचती रही हमेशा पर वो मेरे बारे में, मेरे parents के बारे में हमारे होने वाले बच्चों के बारे में सोचता रहा वो बहुत positive है कलानन ने मुझसे एक बात कही एक बार मेरी position में रहकर सोचो अक्षरा मैंने सोचा उसके बाद एक मिनट भी नहीं रह पाई मुझे खुद पर बहुत गुसा आया एक पिता अपनी बेटी को हमीशा सपोर्ट करता है वो जायस भी है पर वो क्यों मुझे सपोर्ट करता रहा क्यों मुझे चांस पे चांस देता रहा मेरे इतने टॉर्चर करने के बाद भी वो क्यों सहता रहा यहां तक कि कल भी मेरे गल्टी होने के बाद भी वो क्यों मेरे पापा के सामने मुझे सपोर्ट कर रहा था इतना अच्छा लड़का मुझे दुबारक कैसे मिलेगा अगर मेरी गल्टी भी होती है तो मुझे छोड़कर तो नहीं जाओगे न तुम मुझे अपने दिल में रखकर समालोगे मैंने बहुत हट किया आना तुम्हें तुमने बहुत पहले मुझ से कहा था दोनों की बीच प्यार शुरू होने के बाद उनके बीच कितने भी जगड़े हो जाए उन्हें भूल जाना चाहिए हमारे बीच भी जगड़े होए हैं क्या तुम उन्हें भूल सकते हो आनन प्लीज मुझे माफ करोगे न मैं तुम्हारी जितनी बड़ी राइटर तो नहीं हूँ पर मुझे जो ठीक लगएगा वो मैं बोलूँगी चिडियों के चहकने से आवाजे जरूर आ सकती है पर हमारे बीच का ये सन्नाटा संगीत है मैं बात हो सकती हूँ आनन पर तुम एक सुन्दर सा गीत हो मैं एक सपना हो सकती हूँ पर तुम आखों के सामने दिखाई देने वाला सच हो सही कहा था मैं अटकीवी टेप रिकॉडर ही हूँ हमेशा I love you, I love you, I love you ही पूलती रहोंगी Will you marry me आनन मैं एक नदान लड़की ने है जिदी ये छोड़ दी इस पर में आज ठाल जो खाब वो मेरा हुआ वो सच्छी है हाँ इस पर में आज जा रही थी छोड़ के साथ वो मेरा फिर से किल उटा जाहा मेरा यहाँ पत जड़ सी मेरी ये जिंदी गीत हाँ तेरे बिना तेरे आने से जाने जाहाँ भाग फूल सा किला ढम जाए पल यहाँ दिलू इसे बहाँ पत जाहाँ पत जाहाँ पूरुकुदे आने से जाहाँ पत जाहाँ दिलू इसे बहाँ एक बरस का सपना था, है सामने खड़ा, इस पल में आज दिल के तार बज़े उपे, है मन ये नाचता, इस पल में आज कालवा दिलों की इछाती घता, के ते तरी आसवा सजा जैसे सालों की भेनतों का फल है, अब मुझे मिला मैंने जो खुदिया था, प्यार वो है मैंने सा दिया दो जाए पल यहां दिल इसे गहां ओजाना मैंने इसे गहां दिल इसे गहां ंता, के तो जाहताई पल यहां दिल इसे गहां विर भापैना कर दो कर दो कर दो कर दो